Hi everyone, Ayush this side. आज की वीडियो के अंदर mid sems के बारे में बात करने वाले हैं। एग्जाम्स बहुत ज़्यादा पास हो गए हैं, कई बच्चे तो बोल रहे हैं तीस सितंबर से होंगे, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपके एग्जाम अभी तीस सितंबर, थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक नहीं होंगे, क्योंकि फर्स्ट ईयर के सेकंड थर्ड फोर्थ ईयर से थोड़ा सा लेट होते हैं। तो कैसे प्रिपरेशन करें भैया, आप ये बताओ कि कैसे प्रिपरेशन करें, क्या उतना ही मेहनत करें जितना हम इलेवन ट्वेल्थ में करते थे? ध्यान से सुनना यार, पॉइंटर वाइज मैं आपको एक चीज़ अच्छे से क्लियर करूंगा। बच्चे सात आठ घंटे, छः सात घंटे लगे पड़े, इतनी ज़रूरत नहीं है भाई, इतनी ज़रूरत है ही नहीं एग्जाम को आपको क्रैक करने के लिए। जो इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी का जो सिलेबस है ना, फिर किसी भी यूनिवर्सिटी का अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, एक्सेप्ट एम बी बी एस अगर आप कर रहे हो, तो उनका जो सिलेबस रहता है बहुत ज़्यादा ईजी रहता है, ठीक है। और BTech के लिए तो स्पेसिफिकली बहुत ही ज़्यादा ईजी रहता है। आपको इतने ज़्यादा छः सात घंटे, चार पाँच घंटे, इवन दो तीन घंटे भी अगर आप रोज़ डिवोट कर रहे हैं तो वो भी मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इतना ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा ईजी है। जब मेरे एग्ज़ाम होते थे ऑफलाइन, जब मैंने एग्ज़ाम दिए हमारे, अ, सेकंड ईयर का, मे बी सेकंड हाफ और थर्ड और फोर्थ ईयर, तो उस टाइम पे भी, अब तो फोर्थ ईयर के अंदर एग्जाम ही खत्म हो गए हैं, मे बी एक खाली एक प्रोजेक्ट ही रह गया, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होता था, मैं एक दिन पहले पढ़ रहा होता था और एग्जाम का पूरा का पूरा कवर हो भी जाता था। टोटल चार ही तो यूनिट आती हैं, मेडिसिन के अंदर दो ही तो यूनिट आती हैं, और फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए वन पॉइंट फाइव यूनिट्स आ रही होंगी most probably max to max. तो बहुत ज़्यादा आसान रहता है उस चीज़ को कवर करना। मैं एक दिन पहले पढ़ रहा होता था, कई कई बार तो जैसे मेरा बारह बजे के आसपास एग्जाम है, सुबह आठ बजे मेरा एक दोस्त है आयुष सैनी, मैं उसको कभी कभार फ़ोन लगाता था, भाई बता मैंने नहीं पढ़ा है रात भर, क्योंकि I was in my internship, I was doing internship at Noida, तो वहाँ पे भी जाना ज़रूरी है, वहाँ से छुट्टी करूँगा तो पैसे कटेंगे, ऑब्वियस सी चीज़ थी। तो कई ऑब्वियस चीज़ें थी, ऑफिस का भी काम रहता था, तो that's why I use to study a day before exam. और ज़्यादा से ज़्यादा जब फर्स्ट या सेकेंड ईयर की बात करूँ तो एक हफ्ता पहले पढ़ लिए। तो अगर आप आइडियल से आइडियल सिचुएशन की बात करें ना, तो आपको कैसे पढ़ना चाहिए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा दिन का डेढ़ घंटा देना चाहिए अगर आप शुरुआत से पढ़ रहे हैं तो एग्जाम के लिए। और अगर आपने डेढ़ घंटा भी दे दिया तो you will be the topper in your class, ऐसा सीन होता है। अब पढ़ना कैसे है, आपके पास सिलेबस है जी आपका, ठीक है। अब सिलेबस के अंदर क्या है, मीन बहुत ज़्यादा डिटेल्ड वे में लिखा नहीं, जितना डिटेल्ड वे में आ जाता है। तो मैं क्या करता था, या फिर मैक्सिमम लोग जितने भी टॉपर हैं, मेरे कई स्टूडेंट से बात हुई है जिनके nine C G P, ten C G P आए हैं, ठीक है। मेरे भी फर्स्ट सेकंड ईयर में जब तक ऑनलाइन था पूरे पूरे आ जाते थे, ठीक है। देन आफ्टर दैट तब भी मेरे एट प्लस सी जी पी मेरी मेंटेन थी अब तक। तो उस केस में क्या चीज़ रहती है मैं आपको समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपने सिलेबस देखा, आपको पढ़ना है, कुछ नहीं, आपने सिलेबस में जो टॉपिक उठाया जो आपको पढ़ना है, आपने यूट्यूब पर डाला, उस पर लिख दिया आपने आगे BTech, BTech लिख दिया। अब जो पहली वीडियो है जो सबसे ज़्यादा डिटेल्ड वीडियो है, आपने पूरी की पूरी देख डाली, अच्छे से समझ लिया, आपने नोट्स बना लिए थोड़े बहुत ताकि बाद में रिवीजन करने में आसानी हो, ठीक है। एक ये तरीका है। और दूसरा ये है, आपने चैट जीपीटी पर टॉपिक डाला और डाल दिया कि इसको पूरे डिटेल में समझाओ और उसके बाद में आपने पूरा का पूरा समझ लिया, शॉर्ट नोट्स आपने बना के रख लिया ताकि आप बाद में रिवाइज कर सकते हो। तीसरी चीज़ क्या कर सकते हो, गूगल पे लिख सकते हो, जो पहला आर्टिकल है, चाहे ट्यूटोरियल्स पॉइंट्स है, चाहे गीक्स फॉर गीक्स है, उसको पूरा का पूरा गो थ्रू कर दो, अच्छे से उसको समझ समझ के पूरा का पूरा समझ लो। Then after that write short notes, छोटे छोटे नोट्स लिखते रहो ताकि you can revise after some time. ये बहुत आसान स्ट्रैटेजी है, तीनों में से कोई भी एक चीज़ करना, ऐसे नहीं कि आपने पहले यूट्यूब भी कर दिया फिर उसके बाद में आप आर्टिकल भी पढ़ रहे हो तो वो आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। यूज एनी वन। उसके बाद में जब आप समझ जाओगे, अल्टीमेटली जो मैक्सिमम क्वेश्चंस आते हैं आईपी यूनिवर्सिटी के अंदर, क्योंकि सिलेबस पूरा प्री डिफाइंड नहीं है, आपको बोल दिया मोमेंटम, उसका मतलब ये नहीं कि मोमेंटम का मतलब P is equals to M V, बस यही आएगा। मोमेंटम में अलग अलग टाइप्स ऑफ मोमेंटम हो सकते हैं, मोमेंटम्स के केसेस हो सकते हैं, खाली ग्यारहवीं बारहवीं का सिलेबस या नौवीं दसवीं का सिलेबस थोड़ी चलेगा। तो उसके लिए the most best thing is, the very much best thing is, is to attempt a lot of previous year questions. आपको पुराने साल के, पहले वाले साल के, दो तीन साल के, कम से कम पाँच साल के आपको क्वेश्चंस को कर लेना चाहिए। पाँच छः क्वेश्चन ही होते हैं भाई एक, एक, एक मिड सेम के अंदर, तो पाँच छः क्वेश्चन को अगर पाँच छः, अ, साल के तुम कर लोगे तो करीबन करीबन आपके मिड सेम के वो बात कर रहा हूँ, तो ज़्यादा से ज़्यादा आपके तीस पैंतीस क्वेश्चन बनेंगे, और वो और वाले भी सारे आप मिला के चलोगे तो, तो तीस पैंतीस क्वेश्चन आप अच्छे से समझ लो, उससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा किस लेवल का पेपर आ रहा है। और मैं आपको बता रहा हूँ level is too much easy, बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी आपको ये करने में। ये एक छोटा सा गाइड था आपके एग्जाम्स को लेके। एंड सेम के लिए भी सेम चीज़ फॉलो करनी पड़ेगी, लेकिन एंड सेम्स के लिए ठीक है, मतलब यार सेम होता है, कोई टफ नहीं है सब्जेक्ट, कुछ भी टफ नहीं है एक्चुअली में। अभी आपको थोड़ा सा लोड पड़ रहा होगा क्योंकि टीचर्स भी थोड़ा सा फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर शुरुआत में बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ाते नहीं, तो जब जब नया सेमेस्टर स्टार्ट होता है बच्चे भी सोचते हैं फोकस करेंगे, लेकिन ultimately you don't need to focus a lot. आप जितना जेईई मेन के लिए प्रिपरेशन के लिए टाइम निकाल रहे थे, अगर आप गेट के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तब मैं आपकी बातें समझ सकता हूं कि yes you have to focus a lot. लेकिन if you are targeting the college exams only कि आपको एट प्लस सी जी पे, नाइन प्लस सी जी पे स्कोर करके रखना है, एक सेफ साइड लेके चलना है, तो just you need to study a day before exam और maybe one point five hours max to max throughout your year. अगर आप ज़्यादा ही मतलब लेके चल रहे कि नहीं भैया I have to perform a lot, कि मेरे को अच्छा खासा आना चाहिए, क्योंकि आप कितनी ज़्यादा सी जी पे ले आओ क्या करोगे, सी जी पे से क्या करोगे। ऑन कैंपस में एक दो कंपनीज होती हैं जो ज़्यादा सी जी पे का ड्रामा करती है कि नाइन पॉइंट फाइव प्लस, एक बार आई थी साढ़े चार लाख की कंपनी हमारे कॉलेज में जिसने बोलता nine point five plus C G P वाले बच्चे चाहिए और प्लस नाइन्टी फाइव परसेंट ट्वेल्थ के अंदर एग्जाम होने चाहिए, और चार लाख का पैकेज दे रही है। कोई बच्चा नहीं गया उस कंपनी में, मैं भी गया होगा एक दो, मतलब इतना ही था कि कोई बच्चा नहीं गया। मैं बस यही बता रहा हूँ आपको, आप इतना लोड मत लीजिए एग्जाम्स का। Focus upon your skills and new kind of learnings. If you are in coding, then do coding a lot. If you are in designing, then do designing a lot. If you are in some kind of co- co-curricular activities and you are trying to make them as your full time, like singing, dancing, uh, gym training, etc., etc., you can pursue any career. There is a lot of opportunity in every career in India or in the world now. You just need to focus a lot. Thanks a lot.